नमस्कार साथियों, तो कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। मैं आपका स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel Gk Knowledge Point में। दोस्तों आज मैं लेकर आया हूँ आपके लिए करंट अफेयर से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण सवाल। तो दोस्तों इससे पहले वीडियो में मैंने आपको तीस क्वेश्चन आपको बता दिए हैं और मैं यहाँ ये कुछ क्वेश्चन जो बचे हुए हैं पाँच दिसंबर तक के, तो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। तो दोस्तों आपको एक सवाल का जवाब देने के लिए पाँच सेकेंड का टाइम दिया जाएगा और अगर आपको एक्स्ट्रा टाइम चाहिए तो आप वीडियो को रोक कर टाइम ले सकते हो। तो देर न करते हुए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि ऐसे ही करंट अफेयर के सवाल हम आपको आगे भी देते रहें। और चलते हैं अपने पहले सवाल की तरफ। हाल ही में global observatory on donation and transplantation की रिपोर्ट के अनुसार भारत अंगदान करने में विश्व में किस स्थान पर पहुंच गया है? आपके ऑप्शन है ए पहले, ऑप्शन बी दूसरे, ऑप्शन सी तीसरा या फिर ऑप्शन डी चौथे। यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी तीसरे। तो चलते हैं इसी के साथ अगले सवाल की तरफ। मैगडेलेना एंडरसन को हाल ही में किस देश की प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शन है ए इटली, ऑप्शन बी दक्षिण अफ्रीका, ऑप्शन सी स्वीडन या फिर ऑप्शन डी सबरिया। यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी स्वीडन। तो बढ़ते हैं इसी के साथ अगले सवाल की तरफ। इंडिया फाउंडेशन ने चार पाँच दिसंबर को कहां पर पांचवें हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन किया? आपके ऑप्शन है A Riyadh, option B Muscat, option C Abu Dhabi या फिर ऑप्शन डी दुबई। यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी अबू धाबी। तो चलते हैं इसी के साथ अगले सवाल की तरफ। किस भारतीय महिला एथलीट को विश्व एथलीट ने women of the year award से सम्मानित किया है? आपके ऑप्शन है A PT Usha, option B Lovlina, option C Saina Nehwal या फिर option D Anju Bobby George. यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा option D Anju Bobby George. तो चलते हैं इसी के साथ अगले सवाल की तरफ। हाल ही में रासायनिक युद्ध के सभी पीड़ितों के लिए स्मरण दिवस किस दिन मनाया गया? आपके ऑप्शन है ए सत्ताईस नवंबर, ऑप्शन बी अट्ठाईस नवंबर, ऑप्शन सी उनतीस नवंबर या फिर ऑप्शन डी तीस नवंबर।
यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी 30 नवंबर को। तो चलते हैं इसी के साथ अगले सवाल की तरफ। हाल ही में राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस यानी कि नेशनल पॉपुलेशन कंट्रोल डे किस दिन मनाया गया? आपके ऑप्शन है ए एक दिसंबर, ऑप्शन बी दो दिसंबर, ऑप्शन सी तीन दिसंबर या फिर ऑप्शन डी चार दिसंबर। यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी दो दिसंबर को। तो चलते हैं इसी के साथ अगले सवाल की तरफ। निम्न में से किस राज्य सरकार की कैबिनेट ने देश की पहली साइबर तहसील बनाने के प्रस्ताव को पास किया है? आपके ऑप्शन है A Jharkhand, option B Uttar Pradesh, option C Maharashtra या फिर ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। यहाँ पर आपका सही उत्तर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन डी मध्य प्रदेश ने। तो चलते हैं इसी के साथ अगले सवाल की तरफ। चीन में अगले वर्ष 4 फरवरी से 20 फरवरी तक किस शहर में ओलंपिक्स आयोजित किए जाएंगे? आपके ऑप्शन है A Shanghai, option B Beijing, option C Shenzhen या फिर ऑप्शन डी वुहान। यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी बीजिंग में। तो चलते हैं इसी के साथ अगले सवाल की तरफ। इनमें से कैबिनेट समिति ने किसे भारत पर्यटन विकास निगम का नया चेयरमैन नियुक्त किया है? आपके ऑप्शन है A Sambit Patra, option B Nalin Kohli, option C Sudhanshu Trivedi या फिर ऑप्शन डी श्रीकांत सिंह। यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए संबित पात्रा। तो चलते हैं इसी के साथ अगले सवाल की तरफ। पराग अग्रवाल को नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ के तौर पर किस कंपनी ने हाल ही में नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शन है A Twitter, option B Facebook, option C Tinder या फिर ऑप्शन डी वाइबर।
यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए ट्विटर। तो दोस्तों यह थे कुछ करंट अफेयर से संबंधित क्वेश्चन। अगर हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों मेरे तीन क्वेश्चन आप पिछली वीडियो में बता दिए, अगर आपने नहीं देखे तो जाकर देख सकते हो। तो दोस्तों अगर हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए, ताकि ऐसी ही जानकारी हम आपको रोज़ सुबह सात बजे देते रहें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही जानकारी के साथ, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।